हिमाच्छ परदीश के जिलाचंबा की ग्राम पंचायत धिमला के अंतरगत कलवारा जंगल में शुकरवार को घास काटने गई दो महिलाओं पर भालू ने हमला कर दिया है इस हाथ से में देवरानी की मौत हो गई जबकि जेठानी गंभीर रूप से घायल हुई है पुलिस ने मेडिकल कॉलेज चंबा में पोस्ट माटम करवाने के उपरांत शौप परीजनों के स्पूर्द कर दिया है गायल महिला को मेडिकल कॉलेज चंबा में पात्मे कुपचार के बाद भरती कर लिया गया है देखें चंबा से सुभाश महाजन की ये रिपोर्ट जी सर, मैं तिर्ट राज, बंदक्षक, अत्रिक परवारी बंदपाल उन्डी ब्लोक, आज सुबा नो बजे, मुझे मेरे बंदक्षक, स्रीग महीन कुमार के मद्यम से, क्रीब 10 मुझे, कौन के सुचना मेली, इकलवारा भीट में, दो अर्टों के ओपर, मालू ने अटैक कि पता चला है, एक महीला जिसका नाम ठांटी, पत्नी, सुबर गेरुराम गाउन तलपा, जिसके उबर शिमुझा वर्स थी, जो की मौका पर काफी घाईल अवस्ता में थी, जिसको इलाज एतो, इलाका अदिवासी आउस्परिल लेके आ रहे थी, तो जो है, दोलाने इलाज अफसान में उसके मिल्की होती है, दूसरी महीला पिंकी देवी, वाइक उफ सर्नो, गाउन तलपा, डागर बकारणी, तैसी रिवाजिला जंबा, उमर बताली सार, जो की घाहिल होई है, जिसके दानी बाजू में चोटे आई है, जिसका इलाज जो है, जैसे इसकी सुचना अब तुरंत ही हमने अपने बनमंदळला दिकारी को तुरंत दी, वाइक बनमंदला दिकारी को अदेश कामसाथ, मै वामेरभ बनमंदळक शोको है, मुका से अफ्ताल पौंच के गलाएं